कंटड़ाती धूप में श्रधालूओं ने शुरू की पंचकोशी यात्रा पहले पड़ाओ पर पिंगलेश्वर महादेव का किया पूजन आस्था की 118 क्लोमीटर लंबी पंचकोशी यात्रा दो दिन पहले ही शुरू हो गई अलग अलग जत्थों में शामिल ग्रामीन गुरुवार शाम से ही यात्रा पर रवाना हो गए शुक्रवास तुबह होते ही बड़ी संख्या में श्रधालूओं ने भगवान नाग चंद्रेश्वर से बल लेकर यात्रा की शुरुवात की दोबेर तक यात्री पहले पढ़ाव पिंगलेश्वर पर पहुँच गए यहां अस्थावानों ने प्रथम द्वारपाल भगवान श्री पिंगलेश्वर महादेव का दर्शन पूजन किया धर्मिक मानेता के अनुसार पंचकोशी यात्रा का शुभारम वैशाक मास के कृष्णपक्ष की दश्मी तिथी के शनिवार से होना था और यात्री पांस दिन में श्री पिंगलेश्वर महादेव श्री कायव अरुडेश्वर महादेव श्री दोदरेश्वर महादेव श्री विलवकेश्वर महादेव मंदिर में पूजार्चना कर इस से पहले ही यात्रा शुरू हो गई वजन कीरतन करते हुए निकले सधालू, प्रतिवर्ष की तरह स्तालवी, स्वयमसेवी, वस्तामाजिक सरस्थाउं द्वारा पंचकोशी यात्रियों की अलग-अलग तरह से सेवा की जा रही है, नाग चंद्रिश्वर मंदिर से निकलने के पाद, यात्री, पट्टी, बाजार, गोपाल, मंदिर, छत्री, चौक, कंठाल, निजातुरा, कोईला, फाटक, हीरा मिलकी, चौल से आगे बढ़ते हैं, इस पूरे मार्ग पर यात्रियों को कोहे, ककडी, ठंडा पानी के अलावा भोजन पैकिट वित्रत किये जा रहे हैं यात्रा में बच्चों के साथ ही बूडे भी शामिल हैं, जो दैनिक उप्योग का जरूरी सामान गठ्री में बाद कर भजन कीरतन करते हुए पढ़ाओ की ओर बढ़ रहे हैं, प्रशासन की व्यवस्ताएं अधूरी, पहले पढ़ाओ पिंगलेश्वर पर प्रशासन और न महत्व कार्तिक और माग माह के समान है, इस मास में जलदान, कुम्बदान का विश्यस महत्व है, वाईशाक मास इसनान का महत्व अवंतिक खंड में है, जो लोग पूरे वाईशाक इसनान का लाव नहीं ले पाते, वे अंतिम पांस दिनों में पूरे मास का पुर्णिय अर पास में मिलता है सिर पर गठ्री मुव में भगवान का ना धार्विक नगरी उज्जैन में शुरू हुई 118 किलो मीटर लंबी पंचकोशी यात्रा पांस दिनों में उज्जैन के चारों द्वारों का भ्रमन करेगी आस्थाई की ऐसी यात्रा है जिसमें तपती दुपेरी मे लाकोश दालू माधी पर गठ्री रखकर इस यात्रा को कर रहे हैं और अपने मुक से यही जैगोश करते नजर आ रहे हैं कि हात लकडिया चंदन की जै बोलो या शुदा नंदन की